आज के इस विशेश जोइनिंग कारिक्रम में हार्टिक श्वागोतर अबिरंदन मित्रौ आप जानते हैं कि राजस्थान के राजनिती में की नहीं बल्कि पूरे भारतवाश के राजनिती में आमाधी पार्टे का विशेश इस्थान है और इस थान इस दे के हम जिस्थानिक राजनिती करते हैं वो जन जन से जुड़ी है जनता से जुड़ी है और जनता और जन की जिन अफेक्शाओं की उम्मीद होती है उनसे जुड़ी है और यही कारण है कि शिक्षा के शत्र को ले ले कला के ख्षत्र को ले ले, उद्यों के ख्षत्र को ले ले, खेल जगत को ले ले, सभी जो प्रतिभाएं हैं, वो आम आदिय पार्टी का चुनाव करती हैं, रुख करती हैं, क्योंकि ने मालूम है, इस देश में एक मात्र पार्टी ऐसी है, जो इन सब तपकों का खयार रख स सकती है आज का दिन आमादी पार्टी राजस्तान के लिए बहुत विशेश दिन है कलागर जगत की जानी मानी हस्ती और जो अपने निकनेम अगोरी नागोरी के नाम से जाने जाती हैं वो आज हम सब किप्स मौजूद है और आज अपने विश्वास को विक्ति करते हुए आम करूँगा राजस्तान के प्रभारी विने मिश्वाजी से कि आज की जोइनिंग पर ठोड़ी डिडेल डाले और आज की जो हमारे जोइनिंग करता है उनको पार्टी जोइन करवाए शिविने मिश्वाजी प्रभारी आमादी पार्टी राजस्तान बच्छोब प्यां इड ल जुट झाल अवाद्ट फिस्ट आख में पूद्ट स्थर्ण गजर अपाद इंड इंड ड्रृब आप सभी का बहुत स्वागत मुझे बहुत खुशी है कि राजस्थान की एक नागौर से निकली हुई बेटी जिसने सिर्फ राजस्थान में ही नहीं पूरे देश में लाजस्थान का नाम रोशन किया और बिग बॉस जैसा बड़ा कायकरम जिसमें जाने के लिए पूरत देश ललायत और बड़े बड़े सेलिबिटी जिसका हिस्सा बनना चाहते हैं उस बिग बॉस का हिस्सा रही गौरी नागौरी जिनका रियल नेम तस्लीमा बानो है आज आ काफी दिन चर्चा चली और मुझे ये कहते हैं बहुत खुशी है कि अर्विन जी के काम से बहुत प्रभावित है अर्विन केज्रिवाल जी में दिल्ले में काम किया है पंजाब में जिस तरीके से भगवतमान साब लेकर सरकारा काम चल रहा है और जो आम आदी पार्टी की प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के प्रवक्ता भी है और आज ये भी हमारे पार्टी दामन थाम रहे हैं उनने भी इनके काफी इसी जूर्स हैं और ये काफी बच्चों को इंजिनर बना चुके हैं बहुत सारे ऐसे अब सरपंच और पार्षद है जो बहुत जल्द हमापो ल करने जा रहे हैं और बहुत जल्द हमादी पार्टी में बड़े बड़े लोग आमादी पार्टी दामन थामेंगे आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद मैं पहले निद्गौरी जिसे गुजारिश करूँगा आपने वक्त अरफिस के बाद वेद प्रकाशी है पहले तो सबी को नमस्ते राम राम असलाव आलेकूप और आप सब आज यहां पर आये हैं इसके लिए हम तायर दिल से आपके वो शमान करते हैं और मैं यह कहना चाहते हूं आम आज में पार्टी में मेरा आने का मकसद यही है कि जैसा दिल्ली है वेसा ही हमारा नागोर बने और हम भी चाहते हैं कि हमारे भी वहां पर बसे फिरी हो और वहां पर सिक्षा का भी एक वो होता है ना कि पढ़ाई जितनी वहां पर हो सके और होए और मैं यह चाहते हूं कि वहां की जितनी भी माहिलाएं हैं, जितना संगस मेंने किया हैं, मैं चाहती हूँ कि वहां की और महिलाओं को वो सब नहीं करना परूए। Thank you. Thank you. I am Komash, जितने वाटी में सेवा कर देखे को मुझे दने वागा। मैं गुरु में GDA जब्टु डवर्टमें थरुटी में इनियर राव सरकारी दोगी है, गुवर्मेंट में आसमा में रिजैन किया, उसके बार मैं सामधिक सिवाव में सिख्री और सिख्षा के लिपर में भारत के वन ओप दा था इस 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 बार में मैंने एचोडी देपार् अधे मैं फिजैन hall लोका वाओ में यह सम्मारत की में ओप अधीन में अरो सिख्षाी जो यह यूदैसमाज में, मुझे आणेलाओं और सम्माज के लिए कुछ करना चाहता है, इनकर दर जजवा है सम्माज के लिए कुछ करने पां इनकर जजवा है, मतलब राजिस्तार के करने का उनकी लिए सही मंच और ब्यूक्त मच जहां तक मुझे लगा सूथ के वह लगा का मादवी पर्टी है मेरे जैसे लोगों को फ्रिट फॉर्म देगा जगे देगा जगह देगा और लगवाग दसजार कारे करता पहले भी मैंने दूसरे पाड़ी में जोड़े थे आज अब में पुरी दरसे तन मंतन से कम्प्रिंट्री पूरी दरस Rankमे नभी मेरा लुगा है कि सिस्केमाल करके अमाधी पार्टी को नए हुकाम तक ले जाने का पूरा फ्यास करें और अबना सब कुछ हमाधी पार्टी को भी विराशावर करो और बिंदे जिने करके दिखाया है उसको करने के लिए पर करने के लिए चाहराश्चे के आनतरी आप में से बहुत तरी साथियों को और या फिर बन्तून करना तेका बता दीजिए का अलग रूग यूट